परम पूज्य गुरुदेव परम वंदनीय माता जी की दिव्य उपस्थिति को साक्षी मानते हुए माँ गायत्री के महामंत्र के साथ में अपनी बात को आरंभ करना चाहता हूँ। माँ गायत्री का ये जो मंत्र हम लोग कहते हैं, ये उस शक्ति को, उस चेतना को समर्पित मंत्र है जो इस पूरी सृष्टि की नियामक सत्ता कही जा सकती है। संसार का अर्थ ही प्रवाह से है। इस दुनिया में, इस संसार के अंदर हर चीज़ परिवर्तनशील है। हर अणु बदल जाता है, हर क्षण बदल जाता है, रूप, रिश्ते, आकार, हर चीज़ यहाँ पर निरंतर बदल रहे हैं। संसार का अर्थ ही परिवर्तन से है, प्रवाह से है, बदलाव से है। यहाँ पर हर चीज़ जैसी है वैसी थोड़ी देर बाद नहीं रह जाती। पर इन सारे परिवर्तनों के मध्य में एक सत्ता और एक चेतना ऐसी है जो कभी नहीं बदलती। और उस शाश्वत, उस शुद्ध, उस चैतन्य, उस निर्विकार, उस निर्विकल्प शक्ति का नाम ही परमात्मा है। वही परब्रह्म है, वही परमेश्वर है, वही ईश्वर है, वही भगवान है। एको देवः सर्वभूतेषु गूढ़ः सर्वव्यापी सर्वभूतांतरात्मा कर्माध्यक्षः सर्वभूतादिवासः साक्षी चेतो केवलो निर्गुणश्च। उपनिषद के ऋषि कहते हैं कि एक ही देवता है, नाम बदल जाते हैं। एकम सद्विप्रा बहुधा वदन्ते, एक ही है, सभी प्राणियों के अंदर, सभी की आत्माओं के अंदर वही अधिवास करता है। साक्षी कर्मों में लिप्त नहीं होता, केवल उसके अतिरिक्त कुछ शेष नहीं, निर्गुण है, प्रकृति के गुण उसे छू नहीं सकते, निराकार है। और उस शक्ति तक पहुंचने के लिए जिस शक्ति की आवश्यकता होती है उसका नाम गायत्री है। परमेश्वर के स्वरूप का रक्षण करने वाली शक्ति को उपनिषद के ऋषि कहते हैं कि गायत्री है कि भगवान तक आप सीधे नहीं पहुंच सकते। आपको प्रधानमंत्री से मिलना हो तो पहले जॉइंट सेक्रेटरी से बोलना पड़ता है, अंडर सेक्रेटरी से बोलना पड़ता है, उनको समझाना पड़ता है कि आप क्यों मिलना चाहते हैं। उसी तरह के परमात्मा से मिलना हो तो परमात्मा से सीधे पहुंच पाने की सामर्थ्य हमारी नहीं है, पहले माँ गायत्री को बोलना पड़ता है। और जो माँ गायत्री से जुड़ जाता है, जो हर प्राणी के अंदर परमात्मा को देख पाने की सामर्थ्य रखता है, जो गायत्री मंत्र की इन मूलभूत शिक्षाओं को आत्मसात कर लेता है, उसके लिए सृष्टि ही स्वर्ग में बदल जाती है। क्योंकि हर जगह पर तो वही परमात्मा के अतिरिक्त संसार में है ही क्या। हमसे वो कभी दूर था नहीं, हमसे नज़दीक भी उसके अलावा और कुछ नहीं। तदई जति तन्नई जति तद दूरे तदंत के, चलता है और नहीं भी चलता है, दूर भी है और पास भी है। तदंतरस्य सर्वस्य तदु सर्वस्यास्य बाह्यता, सभी के अंदर भी वही है, सभी के बाहर भी वही है। और उस परमात्मा से जुड़ वो पाता है जो हर जगह पर उस परमात्मा के दर्शन कर पाने की सामर्थ्य रखता है। एक बड़ी प्यारी सी कथा आती है एक संत की, लोकप्रिय थे तो कुछ लोग उनसे ईर्ष्या करते थे, द्वेष रखते थे। उनको मारने के लिए उनने एक हत्यारे को भेजा।
और जैसे ही वो हत्यारा तलवार लेकर के पहुंचा और उनको मारने के लिए तलवार उठाई और संत ने देखा तो उन्होंने तुरंत झुककर हत्यारे को प्रणाम किया। हत्यारा घबराया, बोले साहब मुझे क्यों प्रणाम कर रहे हैं? बोले तुम्हें कौन कर रहा है, तुम्हें तो हम जानते भी नहीं। बोले मैं तो उस परमात्मा को प्रणाम कर रहा हूँ जो तुम्हारा भेष धरकर आज मुझे मारने के लिए आया है। ये सुनना था कि उसके हाथ की तलवार गिरी, आंखों से आंसू झड़े और वो व्यक्ति रूपांतरित हो गया। गायत्री की साधना करने वाले ऐसे ही लोगों के व्यक्तित्व को रूपांतरित करते हैं। एक बार उसी शक्ति को स्मरण करते हुए, माँ गायत्री को, परम पूज्य गुरुदेव को, परम वंदनीय माता जी को स्मरण करते हुए, इस भाव के साथ कि हमारे जीवन में नए आलोक का, नए प्रकाश का अभ्युदय हो, एक बार माँ गायत्री का महामंत्र साथ साथ। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। परम पूज्य गुरुदेव परम वंदनीय माता जी के दिव्य संरक्षण में आज के इस महत्वपूर्ण अवसर पर, जब भारत के और भारत ही नहीं, भारत से बाहर के भी अन्य सभी स्थानों से आए गायत्री परिवार के सभी वरिष्ठ और सम्माननीय कार्यकर्ता शांति कुंज के इस पवित्र सभागार में उपस्थित हैं। इस शुभ अवसर पर हम लोगों के साथ यहाँ मंच पर उपस्थित आदरणीय मिश्रा मामा जी, आदरणीय गौड़ मामा जी, आदरणीय कालीचरण मामा जी, आदरणीय महाजन मामा जी, आदरणीय झा साहब, यहाँ उपस्थित शांति कुंज के सभी वरिष्ठ कार्यकर्तागण, देश के विभिन्न स्थानों से आए सभी गायत्री परिवार के कार्यकर्तागण और प्यारे भाई और बहनों, मित्रों, एक महत्वपूर्ण अवधि के अंदर हम लोगों की मुलाकात हो रही है। ये वसंत का समय चल रहा है और जो वासंती उल्लास है उसका अपना एक गंभीर मूल्य है और आध्यात्मिक महत्व है। न केवल इस दृष्टि से कि इस समय में संसार के मौसम बदल जाते हैं, न केवल इस दृष्टि से कि इस समय में सृष्टि का सौंदर्य और भी ज़्यादा निखर करके आता है, बल्कि इस दृष्टि से भी कि इसी समय में एक विशिष्ट आध्यात्मिक ऊर्जा का प्रवाह और संचार पूरी सृष्टि के अंदर, समष्टि के अंदर, संसार के अंदर, विश्व वसुधा के अंदर होता है।
यही कारण है कि यदि आप लोग ध्यान से देखें तो गायत्री परिवार के सभी महत्वपूर्ण सोपानों को शुरू करने के लिए परम पूज्य गुरुदेव ने वसंत के समय का ही चयन किया। उनकी अपनी स्वयं अतिमानवीय गायत्री के महापुरुष चरणों की यात्रा का शुभारंभ रहा हो तो तिथि कौन सी थी? वसंत पंचमी थी। अखंड दीपक का प्राकट्य हुआ तो दिन कौन सा था? वसंत पंचमी थी। अखंड ज्योति पत्रिका की शुरुआत हुआ हुई तो दिन कौन सा था? वसंत पंचमी थी। गायत्री तपोभूमि की स्थापना हुई तो दिन कौन सा था? वसंत पंचमी थी। और जिस शांति कुंज के अंदर हम लोग बैठे हैं उसकी शुरुआत हुई तो दिन कौन सा था? वसंत पंचमी थी। ये जो समय है वो सांसारिक ही नहीं बल्कि आध्यात्मिक दृष्टि से भी परिवर्तन का, बदलाव का और क्रांति का समय है। इसलिए जो लोग महापुरुष होते हैं, जो लोग दिव्य आत्माएं होते हैं, वो इस समय का सदुपयोग कुछ महत्वपूर्ण कार्यक्रमों के सूत्रपात के लिए करते हैं। ये समय सही दृष्टि से देखा जाए तो एक महासमर का और महाक्रांति का समय है। और जो क्रांतियां होती हैं वो अतीत से सीख लेकर भविष्य की ओर दृष्टि रखकर वर्तमान की पृष्ठभूमि में लड़ी जाती हैं। जैसे गायत्री परिवार की जो क्रांति है वो भगवान बुद्ध के धर्म चक्र प्रवर्तन से सीख लेकर आने वाली मानवता की ओर दृष्टि रखकर यहाँ शांति कुंज के प्रांगण में अभी रची जा रही है, जिसको कि हम लोग विचार क्रांति के नाम से जानते हैं। जो लोग पुराने हैं, जिन लोगों ने पूज्य गुरुदेव का साहित्य गंभीरता के साथ पढ़ा है, उनको याद होगा कि गुरुदेव ने महाकाल और उसकी प्रत्यावर्तन प्रक्रिया के बाद एक छोटी सी पुस्तक और निकाली थी, आजकल प्रकाशन में नहीं है। और उसमें गुरुदेव ने लिखा कि जो शांति कुंज है, जो महाकाल का घोंसला है, इसके अंदर भगवान विष्णु के महागरुड़ ने अपने डैनों के भीतर आने वाले परिवर्तन के अंडे छुपा करके रख रखे हैं। वो अंडे फूटने की जल्दी न करें, वो अंडे फूटने की जल्दी न करें, ये समय प्रतीक्षा का है। दोस्तों, ये जो महासमर का समय है ये प्रतीक्षा का समय है। शांति कुंज के जो मूल दायित्वों में कार्य है वो नवसृजन का है। जब ये विध्वंस की परिस्थितियां समाप्त हो जाएंगी, जिस समय ये तूफान जो चल रहा है आसपास नकारात्मकता का, अंधकार का, विषाक्तता का, महायुद्ध का, महासमर का, युग क्रांति का, युग विभीषिका का, और जैसे ही वो समय शांत होगा, जैसे ही इस तूफान की घटाएं शांत होंगी, वैसे ही यहाँ के अंडे फूटना शुरू करेंगे, क्योंकि ये समय अभी नवनिर्माण की प्रतीक्षा का है। इस समय में वही परिस्थितियां हैं जो कभी महाभारत के समय में, महासमर के समय में हुआ करती थी। आप लोगों को याद होगा कि उसी महायुद्ध के मध्य में भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को अध्यात्म का शीर्षतम संदेश दिया था। कहने को तो एक युग बीत गया है, पर आज की तारीख में भी वो उतना ही सत्य, उतना ही समीचीन, उतना ही प्रासंगिक और उतना ही आवश्यक है जितना एक युग पहले हुआ करता था।
बहुत से लोगों को नहीं पता कि उस घटना का नाम महाभारत क्यों पड़ा। पड़ा इसलिए क्योंकि भारत छोटे-छोटे राज्यों में बिखर गया था। सामंतवादी व्यवस्था थी, कहीं पर राजा थे, कहीं पर छोटे राजा थे, कहीं पर बड़े महाराजा थे, और उन सबको छिन्न भिन्न करके भगवान कृष्ण एक भारत, अखंड भारत, महाभारत बनाना चाहते थे। और वो बनाने के लिए उनको धर्मभूमि को युद्ध भूमि में बदलना पड़ा। और इससे पहले लोगों को पता चल पाता, भगवान कृष्ण का पांचजन्य बजने लगा, अर्जुन का देवदत्त बजने लगा, भीम का पौंड्र, युधिष्ठिर का अनंत विजय, इन शंखों के शंखनाद होने लगे, ढोल बजे, मृदंग बजे, नरसिंह बजे, बाजे बजे, दुंदुभी बजी, आसमान कांपा, और कांपने के साथ अर्जुन का दिल भी कांपा। कांपते मन के साथ बोला, सीदंती मम गात्राणि मुखम च परिशुष्यते। हाथ पैर कांप रहे हैं भगवान, पानी पिला दीजिए, मुंह सूख रहा है, लड़ पाऊंगा नहीं, बाण नहीं उठा पाऊंगा। गांडीव को उठा करके रखा, हताश होकर के बैठ गया। और उस कांपते अर्जुन को सांत्वना देने के लिए जो भगवान कृष्ण के मुंह से वाक्य निकले उन्हीं को हम गीता के नाम से जानते हैं। सारी गीता तो हम लोग नहीं कह सकते, पर उस गीता के अंदर एकादश अध्याय में एक बड़ा प्यारा संवाद आया है, वो याद करने लायक है। जब एकादश अध्याय में भगवान श्री कृष्ण ने अपना विराट रूप अर्जुन को दिखाया तो बड़ा भयभीत हुआ, डर गया वो, घबराहट के बोला कि आप बड़े भयानक लग रहे हैं भगवान, आपको देख कर के डर लग रहा है, ऐसा कैसे हो गया? तो अर्जुन से भगवान कृष्ण बोले, ऐसा इसलिए हो गया अर्जुन क्योंकि मैं महाकाल हूँ। कालोस्मि लोक क्षयकृत प्रवर्धो। अभी तेरा दोस्त यहाँ पर नहीं खड़ा है, अभी कालोस्मि लोक क्षयकृत प्रवर्धो, मैं वो महाकाल हूँ जो कालों का संहार करने के लिए आता हूँ और अभी इन लोगों का संहार करने के लिए यहाँ आया हूँ। और बोले तस्मात् तुम उत्तिष्ठ यशो लभस्व, चिंता क्यों कर रहा है, खड़े हो जा, यश को प्राप्त कर। तस्मात् तुम उत्तिष्ठ यशो लभस्व जित्वा शत्रुन भोगम राज्यम समृद्धम, शत्रुओं को जीत, भोगों को भोग, राज्य की समृद्धि को प्राप्त हो। मयि वैति निहिता पूर्वमेव, जितने हैं इन सबको मैं पहले ही मार चुका हूं। निमित्त मात्रम भव सव्यसाचिन, सिर्फ धनुष को उठाकर बाण रखने का निमित्त बन जा, इतना ही कार्य तुझे करना है। और ये जो संवाद है वो गीता का सबसे महत्वपूर्ण संवाद है दोस्तों। इससे पहले बात बात पर भगवान कृष्ण के ऊपर आक्षेप लगाने वाला, प्रश्न करने वाला, उनके ऊपर शंकाएं व्यक्त करने वाला, ये कहने वाला कि आप तो अभी के पैदा हुए हैं, फिर आप ये पुराना वाला ज्ञान कहाँ से दे रहे हैं, उस अर्जुन के सुर बदल गए। इसके तुरंत बाद का यदि आप श्लोक पढ़े तो वो अर्जुन भगवान से कहता है कि भगवान मजाक में, उठते बैठते, चलते फिरते, खाते पीते, सोते जागते, अकेले में या किसी और के सामने, मेरे मुंह से आपके लिए कुछ अन्यथा निकल गया हो तो क्षमा करिएगा, I am sorry. वो जो सखा अर्जुन था वो इस श्लोक के तुरंत बाद शिष्य अर्जुन में बदल गया है। निमित्त मात्रम भव सव्यसाचिन। और दोस्तों, यदि हम एक क्षण के लिए आंखें बंद करें और ये सोचें कि गुरुदेव खड़े हैं और कह रहे हैं कालोस्मि लोक क्षयकृत प्रवर्धो, मैं ही महाकाल हूँ। ये जो शांति कुंज का प्रांगण है ये महासमर की भूमि है और हम अर्जुन हैं। घबरा करके अपना गांडीव रखने की स्थिति में है कि युग निर्माण कर नहीं पाएंगे, बाण चल नहीं रहा है, धनुष उठ नहीं रहा है, मुंह सूख रहा है, गुरुदेव पानी पिला दीजिए। और गुरुदेव कहते हैं तस्मात् त्वमुत्तिष्ठ यशो लभस्व, चिंता क्यों कर रहा है, उठ, खड़ा हो, यश को प्राप्त कर। मयि वेति निहिता पूर्वमेव, ये युग निर्माण का काम तो मैं पहले ही कर चुका हूं। निमित्त मात्रम भव सव्यसाचिन, सिर्फ तुझे तो इस रथ के अंदर युद्ध चलने तक शांति से बैठकर बैठने के दायित्व को पूरा करना है। इतना ही काम हमारा है दोस्तों। मुझे याद पड़ता है कि जब गुरुदेव की आंख का ऑपरेशन हुआ तो गुरुदेव के आँख के ऑपरेशन के अगले दिन, और जो आँख का ऑपरेशन हुआ वो भी अपने आप में चमत्कारी घटना है। जो डॉक्टर आए थे करने के लिए, उनने देखा तो उनने कहा गुरुदेव ये चश्मा आप कहाँ से लेकर के आए? तो गुरुदेव बोले क्यों बेटा? बोले आपकी आँख में तो बिल्कुल आवश्यकता नहीं है और ये चश्मा किसी और पावर का है। तो गुरुदेव बोले बेटा कोई छोड़ गया था, मैंने लगा दिया, यहाँ रखा हुआ। तो बोले कि फिर आप इसका उपयोग कैसे करते हैं? बोले बेटा इन आँखों से लिखता नहीं हूँ ना, लिखता दूसरी आँखों से हूँ। बोले जिन आँखों से लिखता हूँ उसमें चश्मे की ज़रूरत नहीं पड़ती। ऑपरेशन हुआ, अगले दिन सुबह सुबह गुरुदेव बैठ करके लेख लिख रहे थे। वंदनीय माताजी गुरुदेव से बोली कि गुरुदेव आप क्यों कष्ट लेते हैं, आँख के एक तरफ से थोड़ा पानी गिर रहा था। बोले बच्चे आ गए हैं, लोग लिख दिया करेंगे। गुरुदेव बोले माताजी ये जो युग निर्माण योजना है ये मेरे बच्चों की गाड़ी है, छोटी छोटी गाड़ियाँ होती है ना। बोले मैं अपने बच्चों की गाड़ी में इतना पेट्रोल डाल देना चाहता हूँ कि इनको आने वाले सौ वर्षों तक सिर्फ स्टीयरिंग ही घुमाने की आवश्यकता पड़े, इसके अंदर मैं ईंधन डाल देना चाहता हूँ। निमित्त मात्रम भव सव्यसाचिन, हमारा काम तो सिर्फ स्टीयरिंग को सही जगह पर लेकर के जाना है। वो कार्य तो दोस्तों गुरुदेव कर चुके हैं। ऐसे समय में आवश्यकता मात्र इतनी हो जाती है कि जो योजनाएं, जो चिंतन, जो सिद्धांत, जो उद्देश्य, जो परिकल्पना, जो भाव गुरुदेव देकर के गए हैं उसको हम लोग यथावत और इंटैक्ट बनाए रखकर उस स्थान तक पहुंचा दें जहां हमारी पहुंचाने की जिम्मेवारी है।
चलती गाड़ी में गुरुदेव कहा करते थे कि ज़्यादा उचकने वाले गाड़ी का एक्सीडेंट करा देते हैं। ये भगवान का रथ है। भगवान के रथ में ज़्यादा इधर उधर करने वाले भगवान के लिए दिक्कत का सबब बनते हैं और भगवान उनको माफ़ नहीं करते हैं, क्योंकि भगवान की अपनी बनी बनाई व्यवस्था है। और ये जो महायुद्ध चल रहा है दोस्तों, इस महायुद्ध में एक खास बात है कि भगवान की स्वयं की ये योजना है और भगवान की जो अपने कार्य करने की प्रणाली है वो अपने आप में अद्भुत है। भगवान की जो कार्य करने की प्रणाली है वो ये है कि भगवान अंतिम समय से पहले हस्तक्षेप नहीं करते हैं। भगवान जो हैं वो हिंदी फिल्मों की पुलिस की तरह से हैं, लास्ट सीन से पहले आते नहीं हैं और आते हैं तो दी एंड कराए बगैर जाते नहीं हैं। आप याद रखना इस बात को, जो गुरुदेव का हस्तक्षेप होता है वो बिल्कुल अंतिम समय में होता है। उससे पहले आदमी जो है वो अपनी सारी प्रक्रिया से गुजर जाता है। जब चीज़ें चलती हैं तो किसी को समझ में नहीं आता कि इस कार्य का हो पाना संभव भी है कि नहीं। उस समय आदमी को लगता है कि होगा भी कि नहीं होएगा, पर जो गुरुदेव हैं वो बिल्कुल अंतिम समय में हस्तक्षेप करते हैं। इससे पहले व्यक्ति की पुरुषार्थ की, श्रद्धा की, विश्वास की, प्रतीक्षा की, धैर्य की, हर चीज़ की परीक्षा हो जाए कि इस व्यक्ति के अंदर जो संकल्प है वो मजबूत है कि नहीं। और जिस दिन हम लोग अपनी परीक्षा को भली भांति दे देते हैं उस दिन उनका एक हाथ आता है और आदमी को एकदम खींच करके अंतिम लाइन पर ले जा करके खड़ा कर देता है। आप स्मरण करके देखिए, जब अब्राहम लिंकन ने दास प्रथा के विरुद्ध में अमेरिका में युद्ध को शुरू किया तो किसको लगता था कि जीतेंगे? पंद्रह बार इलेक्शन हुआ, उसमें से तेरह बार हारे और तेरह बार जमानत जब्त हुई। पंद्रह बार तो हारे, सोलहवीं बार में राष्ट्रपति बने और जब बने तो अमेरिका के इतिहास के महानतम राष्ट्रपति बने। पर उससे पहले जो पंद्रह बार की परीक्षा हुई उसने अब्राहम लिंकन को अब्राहम लिंकन बनाया और सोलहवीं बार में भगवान के हाथ ने अब्राहम लिंकन को अमेरिका का महानतम राष्ट्रपति बनाया। हम विवेकानंद को जानते हैं, पर विवेकानंद के उससे पहले के जो तीन माह थे वो कितने कष्टकारी थे। एक खेत के अंदर पड़े हुए थे, खाने को नहीं था, मिर्ची खाने को मिलती थी, जमीन में जो बह रहा पानी था वो पीने के लिए इस्तेमाल करते थे। फिर एक हाथ आया और विवेकानंद को कहाँ ले जाकर खड़ा कर दिया। जो भगवान हैं दोस्तों वो अंतिम समय में जाकर के व्यक्ति के जीवन में हस्तक्षेप करते हैं, पर उससे पहले साधक को, शिष्य को, भक्त को अपनी परीक्षा देने के लिए तैयार रहना पड़ता है। जब मुट्ठी भर स्वाधीनता संग्राम सेनानी उस अंग्रेज सरकार के विरुद्ध खड़े हुए होंगे जिनके यहाँ कहते थे कि उनके साम्राज्य में सूर्य का अस्त नहीं होता है, सूरज उगता तो है पर कभी अस्त नहीं होता है। उस साम्राज्य के विरुद्ध में जब मुट्ठी भर स्वाधीनता संग्राम सेनानी खड़े हुए, वहां पे लोग हंसते थे। आप उन्नीस सौ उन्नीस के अखबार उठा करके देखिए, इंग्लैंड के अंदर तो लोग हंसा करते थे कि ये तीन आतंकवादी वहां पर जाकर के चढ़ गए फांसी के ऊपर, इससे हमारा क्या होगा। वो स्वाधीनता संग्राम सेनानी थोड़ी मानते थे भगत सिंह को, वही कहते थे आतंकवादी। और आज की तारीख में आप देखिए, वही स्वाधीनता सेनानी जब खड़े हुए तो उन तीन के कारण अंग्रेज सरकार को यहाँ से जाने के लिए मजबूर होना पड़ा। वो तीन ने पूरे अंग्रेज सरकार की जड़ों को नेस्तनाबूद कर दिया।
600 राज्यों में भारत बटा हुआ था और 600 राज्यों को जब एकीकृत करने के लिए सरदार पटेल खड़े हुए तो किसी को नहीं लगता था कि भारत एक हो जाएगा, पर हो गया कि नहीं हो गया, क्योंकि इस बांसुरी के अंदर तान भरने वाला भगवान है। वैसे ही दोस्तों, शांति कुंज की योजना के अंदर जान भरने वाले महाकाल हैं। उसके अंदर ऊर्जा देने वाले जो गुरुदेव हैं वो स्वयं भगवान शिव के और स्वयं भगवान विष्णु के प्रतिनिधि हैं। उनकी इच्छा के बगैर इस साम्राज्य के अंदर, इस दुनिया के अंदर, इस युग निर्माण के कार्य के अंदर एक अक्षर भी गुरुदेव के हस्ताक्षर के बगैर लिखा नहीं जा सकता है। संभव ही नहीं है कि उनके द्वारा लिखा गया जो कार्य हो वो संभव न हो सके। हो सकता है कि उसमें एक वर्ष या दो वर्ष का इधर उधर हेर फेर हो जाए और बड़ी योजनाओं को ध्यान में रख करके एक दो वर्ष का परिवर्तन आवश्यक हो जाता है। जिस व्यवस्था को लाया जा रहा है उस व्यवस्था को आने वाले हजारों वर्षों को ध्यान में रख करके लाया जा रहा है, तो उसमें यदि पाँच वर्ष की प्रतीक्षा है, दस वर्ष की प्रतीक्षा है तो मंजूर हो जाती है दोस्तों, पर उस व्यवस्था को बदल पाना संभव नहीं। जो बात गुरुदेव लिख करके गए हैं, जो बात गुरुदेव कह करके गए हैं, जो गुरुदेव बता करके गए हैं, उसमें एक भी अक्षर का हेर फेर और परिवर्तन और बदलाव संभव ही नहीं है, क्योंकि वो बातें भविष्य को देख करके नहीं कही गई हैं, वो बातें भविष्य को रचने के बाद लिखी गई। जब भविष्य रचा जा चुका है उसके बाद गुरुदेव ने उस बात को लिखा है कि ये बातें ऐसी होने वाली हैं। एक बातें वो होती हैं जो भविष्य दृष्टा लिखते हैं, जिनको दिखाई पड़ता है कि भविष्य ऐसा हो सकता है, और एक बातें वो होती हैं जो भविष्य सृष्टा लिखते हैं, जिनने भविष्य को रचा है, और जो बातें भविष्य रचने वाले लिखते हैं उनकी बातों को परिवर्तन कर पाना संभव नहीं होता। हर चीज़ के पीछे दोस्तों जो चीज़ दिखाई पड़ती है उसके पीछे उसी भगवान की शक्ति काम करती है, महसूस नहीं कर पाता। उपनिषद के अंदर एक बड़ी प्यारी सी कथा आती है कि देवता थे, मन में अहंकार हो गया उनके, उनको लगा कि असुरों को तो हम ही हराते हैं, उनको लगा कि साहब हम ही हराने वाले हैं, तो अपने अहंकार में मुग्ध होकर के बैठे थे। इतनी देर में वहाँ से भगवान को लगा कि इनको बोध जगाने की आवश्यकता है, तो भगवान एक दिव्य यक्ष बनकर के प्रकट हुए। उनका प्रकाश इतना था कि उनके प्रकाश को देख करके देवता घबराए। तो देवताओं ने जो है अग्नि देवता को कहा कि आप जरा देख करके आइए कि साहब ये कौन है, बड़े भयावह लग रहे हैं। अग्नि देवता गए, अग्नि देवता ने कहा कि साहब मेरा नाम जातवेदा है। अग्नि को जातवेदा कहा जाता है, मतलब जो सब कुछ जानते हो। इसीलिए जब हम अनुष्ठान करते हैं तो दीपक की अग्नि प्रज्वलित करते हैं ताकि वो अग्नि साक्षी रहें कि हम लोगों ने साधना ढंग से करी। तो उनने जाकर के कहा कि जातवेदा हूँ मैं।
उन यक्ष ने कहा, जो स्वयं भगवान थे, उनने कहा कि आप जात वेदा हैं तो आप क्या कर सकते हैं? बोले इस दुनिया में ऐसा कुछ नहीं है जो मैं जला नहीं सकता, सब कुछ जला सकता हूँ। उन यक्ष ने एक सूखा तिनका रख दिया, बोले इसको जला सकते हैं? बोले अरे क्षण भर में जला सकता हूँ। अग्नि ने अपना पूरा जोर लगा लिया पर सूखे तिनके को नहीं जला पाए। उसके बाद वायुदेव गए। वायुदेव ने कहा मैं मातरिश्वा हूँ, इस अंतरिक्ष के अंदर बिना आधार के उड़ता हूँ, मुझे किसी आधार की आवश्यकता नहीं। उन्होंने कहा आप सब कुछ उड़ा सकते हैं? बोले हाँ। बोले ये सूखा तिनका उड़ा सकते हैं? बोले बिल्कुल। पूरा जोर लगाया, तिनके को नहीं हिला सके। सारे देवता जो है घबरा करके माँ गायत्री के पास पहुँचे, माँ भगवती के पास पहुँचे, आदिशक्ति के पास पहुँचे। उनसे बोले वो कौन थे? और उत्तर में माँ भगवती, माँ गायत्री बोली प्रथमम विदंचाकार ब्रह्मे थे, वो वही ब्रह्म थे जहाँ से पूरी सृष्टि जन्म लेती है, जहाँ से तुम आए हो देवताओं, जहाँ से तुम्हारा बल आया है, जहाँ से तुम्हारी शक्ति आई। वैसे ही दोस्तों, करने वाला कोई भी दिखे पर शक्ति तो गुरुदेव के पास से ही आती है। प्रथमम विदंचाकार ब्रह्मे थे, वही प्रथम थे, उन्हीं की शक्ति है। आदमी को वो चाहे जिसको भी खड़ा कर दें, पर पीछे शक्ति उन्हीं की काम करती है। हम लोग पत्थर ही तो थे, किसी ने ले जा कर के मंदिर में रख दिया है तो लोग शालिग्राम समझने लग गए। अंतर क्या पड़ा? हमारे अंदर तो अपनी कोई शक्ति ही नहीं। जो शक्ति है वो गुरुदेव की तो है, जो शक्ति है वो उसी चेतना की तो काम कर रही है। वो जहाँ ले जाके खड़ा कर देते हैं, जिसके माध्यम से जो कराना चाहते हैं वो वो करने लग जाता है। पर ऊर्जा, शक्ति, चेतना और भावना और अनुग्रह और अनुकंपा उन्हीं गुरुदेव की काम करती है दोस्तों। और वही शक्ति सर्वशक्तिमान है, सर्वसमर्थ। आप ये कल्पना करके देखिए कि जब शिव पुराण में कथा आती है, वो कथा जिसके बारे में हम सभी परिचित हैं, माँ सती के साथ विवाह हुआ और भगवान शिव जो है औघड़ रहते थे, मस्त मलंग, कुछ इस्तेमाल नहीं करते थे। तो एक दिन जब पिता ने यहाँ दक्ष प्रजापति में यज्ञ रचा, सबको बुलाया, भगवान शिव को नहीं बुलाया, अपनी पुत्री को नहीं बुलाया। तो सती ने जो है देखा कि चंद्रमा और तारा तैयार होके जा रहे हैं। उनको बड़ा आश्चर्य हुआ, उनको लगा कहाँ जा रहे हैं साहब। उन्होंने चंद्रमा से पूछा कि आप लोग कहाँ जा रहे हो? बोले अरे तुमको पता नहीं, तुम्हारी मम्मी ने तो प्रोग्राम रखा है। बोले आपको पता नहीं। बड़ा बुरा लगा सती को। सती को लगा कि साहब हमारे ही घर में कार्यक्रम है और हमें पता नहीं है। तो उनने भगवान शिव से कहा कि भगवान ये लगता है इसलिए हमें नहीं बुलाया कि हम लोग ऐसे गरीबों की तरह से रहते हैं, इसलिए हमें आमंत्रण नहीं आया। भगवान शिव ने कहा ऐसा है नहीं, कारण तो अहंकार है, पर यदि आपको ऐसा लगता है देवी तो आप सृष्टि का सारा वैभव लेके जाइए। सृष्टि का सारा वैभव भगवान शिव ने सती के साथ किया। साठ हजार के करीब अनुचर गए और जब वहाँ पर पहुँचे तो पिता ने ध्यान नहीं दिया, माँ ने अपमान कर दिया। योगाग्निमयम शरीरम, अपमानित होकर के जो सती थी उनने वहीं पर अपना शरीर छोड़ दिया। शरीर छोड़ा तो जो साठ हजार अनुचर थे उसमें से बीस हजार ने वहीं पर आत्महत्या कर ली।
उनको लगा कि क्या मुंह दिखाएंगे भगवान शिव को, वो भी साथ में मर गए। बाकी के चालीस हजार थे, लड़ने को तैयार हुए तो यज्ञ के रक्षक जो थे प्रमथगण, सबसे उच्च स्तरीय योद्धा माने जाते हैं, उन्हीं प्रमथगणों के स्वामी भगवान गणेश होते हैं। प्रमथगणों ने शिवगणों को हरा दिया। हारे थके भगवान शिव के पास पहुंचे। भगवान शिव ध्यान में थे। जब उनको पहली बार बताया तो भगवान शिव ने समाधि लगा ली, बोले कोई बात नहीं, जैसी प्रभु की इच्छा। पीछे पीछे देवर्षि नारद आए, बोले आप इनकी कंप्लेन सुन तो लीजिए, लोग क्या कह रहे हैं। ठीक है, भगवान शिव ने सुना। और जो पुराण की सबसे प्यारी पंक्ति आती है वो ये आती है कि जब भगवान शिव ने सुना तो उनको क्रोध नहीं आया। उनने कहा ये समय मेरा क्रोध प्रकट करने का है, हम लोगों को गुस्सा आ जाता है। उनने कहा ये समय क्रोध के प्रकट करने का है। उनने अपनी जटा का एक बाल निकाला और उठा करके जमीन पर डाला। डाला तो एक हिस्से से वीरभद्र पैदा हुए। वो वीरभद्र का मंदिर जो ऋषिकेश के अंदर है वहाँ से प्रकट हुए रुद्र। और उनके प्रकट होने पर सत्ताईस पृथ्वियों के बराबर प्रकाश उनका था। इतना प्रकाश था और इतना शब्द हुआ कि जो धरती थी, सृष्टि थी, वो देवताओं से विहीन हो गई। इतनी तेज आवाज हुई उनके पैदा होने की कि सृष्टि जो थी देवताओं से विहीन हो गई। सत्ताईस पृथ्वियों के बराबर प्रकाश रुद्र का था। और दूसरे सिरे से चामुंडा पैदा हुई। आप यहाँ बिल्वकेश्वर के पीछे के मंदिर में चले जाएं तो चामुंडा का मंदिर है। यहाँ से वहाँ तक सत्ताईस किलोमीटर की दूरी है। भगवान शिव का एक बाल जो था वो सत्ताईस किलोमीटर का था। उधर चामुंडा थी, इधर वीरभद्र था। और जब दोनों के दोनों निकले तो दोनों के दोनों ने जो इच्छाएं थी भगवान के सामने वो बड़ी अद्भुत रखी। वीरभद्र ने कहा आप कहें तो धरती को पांच बार मसल दूं, छह बार मसल दूं, ऐसी बातें उनने कही, छोटी बातें नहीं कही। भगवान शिव ने कहा वो सब जानने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ ये जानना है कि इस युद्ध के ध्वंस का कारण कौन थे, किसके कारण सती को अपना जीवन त्यागना पड़ा, बस आप इतना पूछ करके आओ। आप कल्पना करके देखिए दोस्तों कि जिनके बाल के एक हिस्से से वीरभद्र जन्म लेते हैं उनके लिए लोगों के मन को बदल पाना संभव नहीं, सहजता से संभव है। पर भगवान आवाज़ इसलिए लगाते हैं, इसलिए नहीं कि वो असहाय है, इसलिए लगाते हैं क्योंकि वो लोगों को श्रेय का अधिकारी बनाना चाहते हैं। इसलिए नहीं कि गुरुदेव असहाय हैं, इसलिए कि वो लोगों को श्रेय का अधिकारी बनाना चाहते हैं। इसमें यदि किसी का स्वार्थ जुड़ा है तो मात्र हमारा जुड़ा है और किसी का नहीं जुड़ा। भगवान को तो अपना काम करना आता है और भगवान अपना काम कर ही लेते हैं। और ये जो महासमर की परिस्थितियां हैं, इन महासमर की परिस्थितियों में यदि कोई सौभाग्य का अधिकारी बन सकता है तो हमारे जैसे नाचीज बन सकते हैं, हमारे जैसे नगण्य बन सकते हैं, हमारे जैसे अनगढ़ बन सकते हैं, जिनको सुगढ़ बनाने के लिए, जिनको ऊंचाई का पथ दिखाने के लिए गुरुदेव ने इस तरह की परिस्थितियां बनाई हैं कि इन परिस्थितियों के माध्यम से वो लोग सौभाग्य के अधिकारी बन जाए जिनको कोई जानता नहीं। रीछ वानरों को कौन जानता था, ग्वाल बालों को कौन जानता था, गिलहरी को कौन जानता था, केवट को कौन जानता था, शबरी को कौन जानता था, जटायु को कौन जानता था, सुदामा को कौन जानता था। भगवान के साथ जुड़ गए दोस्तों तो अपनी गणना महान लोगों में करा करके आते हैं। पत्थर होता है, मंदिर में रख दो, शालिग्राम बन जाता है। आदमी जो है वो बिना किसी मूल्य का होता है, बिना किसी कीमत का होता है, पर गुरुदेव जैसी शक्तियों के साथ जुड़ जाता है तो व्यक्ति का जीवन जो है महान बन जाता है। दोस्तों हम लोगों की अपनी कीमत नहीं, हम लोगों की अपनी कीमत शून्य है। आदमी यदि कहीं इस भ्रम में आ जाए और आदमी कहीं इस अहंकार में आ जाए कि हमारे कारण कोई परिवर्तन हो रहा है, तो हमारे कारण हमारे ही जीवन में परिवर्तन नहीं हो पाता, तो हम दूसरे के जीवन में परिवर्तन करने का अधिकार कहाँ से रखते हैं? हमारे कारण नहीं है, वो जो हो रहा है वो गुरुदेव के कारण हो रहा है। और जो परिस्थितियां हैं, इन परिस्थितियों में सौभाग्य का अधिकारी कोई बन सकता है तो हम ही बन सकते हैं। हमारे अलावा और किसी को इस परिस्थिति का लाभ नहीं मिलने वाला, क्योंकि ये जो परिस्थितियां हैं दोस्तों, ये महासमर की परिस्थितियां हैं। कई बार इन बातों को कहा गया पर हम महसूस नहीं कर पाते, और उस बात को इस दृष्टि से हम लोग महसूस कर सकते हैं दोस्तों कि इस बार जो महाभारत की परिस्थितियां हैं वो युद्ध बाहर का नहीं बल्कि मनुष्य के मन के भीतर का है। तनाव के कारण, उद्विग्नता के कारण, दुर्विचारों के कारण व्यक्ति मन के सुख और संतोष को भूल करके बैठा है। और हर व्यक्ति के मन में एक महाभारत सी मची हुई है। हर व्यक्ति की कामनाएं अनंत हो गई हैं। एक एक व्यक्ति की कामना इतनी हो गई है दोस्तों कि यदि उसको पूरा करने के लिए जहां हम लोग बैठे हैं, यहाँ से लेकर जहां ब्रह्मा विष्णु महेश हैं, वो सारे सारे के सारे देवी देवता यदि एक व्यक्ति की इच्छा को पूरा करने के लिए जुट जाएं तो वो बेरोजगार हो जाएंगे, पर उस व्यक्ति की कामनाओं को पूरा कर पाना संभव नहीं। आदमी की कामनाएं अनंत हो गई। और आप कल्पना करके देखिए कि यदि कामनाएं अनंत हो जाएं, जरा सा आप सभी लोग समझदार बैठे हैं, इस बात को सोच के देखिए कि यदि आदमी की कामनाएं अनंत हो पर न उस पर तप हो, न पुण्य हो, न समझ हो, न शक्ति हो, न सामर्थ्य हो, तो मिलेगा कुछ नहीं। पर कामनाएं अनंत है, मिलना कुछ है नहीं। तो ऐसे में व्यक्ति को असंतोष और अभाव के अलावा कुछ मिलता नहीं। जो मिलता है वो आदमी को कमी नजर आता है, और जब व्यक्ति को जो मिला वो कम नजर आएगा तो उसको पूरा करने के लिए आदमी अनैतिकता का सहारा लेता है। घूस, भ्रष्टाचार, बेईमानी, चोरी आदमी करता क्यों है? अपराध करता क्यों है? आवश्यकताओं के लिए नहीं करता दोस्तों, आदमी मन के असंतोष के लिए करता है। नहीं तो आदमी, आप कल्पना करके देखिए, जो अरबों खरबों कमा करके बैठे हैं उनको भ्रष्टाचार करने की क्या जरूरत है? आपके पास है? अरबों खरबों लेने के बाद आदमी भ्रष्टाचार करता है, और इसलिए करता है क्योंकि मन में असंतोष है, जो मिला उसको कम नजर आता है। और जब मन में असंतोष हो तो आदमी के लिए कुबेर का खजाना भी कम पड़ जाता है। रावण को मिला था, रावण को लगा क्या? रावण की आपको कहानी पता होगी कि जब कुबेर ने सोने की लंका बनाई तो भगवान शिव को गिफ्ट देने के लिए गए, और जब देने के लिए गए तो भगवान शिव ने कहा कि बेटा मैं समाधि लगा के बैठा हूँ, सोने की लंका में क्या करूँगा, अच्छा खासा कैलाश में बैठा हूँ, सोने की लंका में क्यों समाधि लगाऊंगा।
वहाँ पे रावण भी था। रावण ने कहा भगवान हमें दे दीजिए, आप तो ले नहीं रहे, हमें दे दीजिए। तो कुबेर बोला कि साहब इसको क्यों दे रहे हैं आप? भगवान ने कहा इसे दे दे भाई। बोले इसको क्यों दे रहे हैं, भगवान तो औगड़दानी है। बोले इसको क्यों दे रहे हैं, तो नौ ग्रहों के ऊपर शासन करने वाला है, सत्ताईस नक्षत्रों के ऊपर शासन करने वाला है, अपने सिंहासन पे नौ ग्रह बांध लिए थे, सत्ताईस नक्षत्र उसी की परिक्रमा करते थे। बोले ये छत्तीस महल पहले ही लेके बैठा है। कुबेर ने कहा कि भगवान छत्तीस महल पहले लेके बैठा है, सैंतीसवां लेके करेगा क्या? भगवान शिव बोले कि जिसको छत्तीस से संतोष नहीं आया उसको सैंतीसवें से भी संतोष नहीं आने वाला है। बोले तो इसी को दे दे। जिसके मन में असंतोष है उसके लिए छत्तीसवां महल भी किसी मतलब का नहीं है और सैंतीसवां भी नहीं है। बोले इसको चैन आना होता तो तभी आ गया होता बेटा, तो इसी को दे दे। सिकंदर को मिला क्या? जाने का समय आया तो अपनी मुट्ठी खुलवाई उसने और लोगों से कहा कि साहब यदि कल मैं मर जाऊं तो मेरी मुट्ठियां खोल देना। सेनापति ने कहा क्यों? बोले दुनिया को पता चलना चाहिए कि वो सिकंदर जो जिंदगी भर कुछ पाने के लिए दौड़ा, जब गया तो खाली हाथ ही गया, लेके तो सिकंदर भी नहीं गया, वो भी खाली हाथ ही गया। अरब के खलीफा की कहानी आती है कि एक संत थे वहाँ पे, फ़कीर थे। तो अरब का खलीफा जो था बहुत अमीर आदमी था। कुछ कामनाएं लेकर के पहुँचा उनसे मिलने के लिए। मिलने के लिए पहुँचा और पैर में झुका तो अरब के खलीफा बोले कि साहब भिखारियों को मैं पैर नहीं छूने देता। बोले क्या बात कर रहे हैं साहब? बोले मैं अरब का खलीफा हूँ, आप भिखारी बोल रहे हो। बोले भिखारी है, दूर हट। तो अरब के खलीफा बोले कि आपको पता नहीं है मैं खलीफा हूँ, पूरा अरब देश मेरा है। बोले यहाँ पे क्यों आया है? बोले कुछ कामनाएं थी वो पूरी करने के लिए आया हूँ। बोले जिसके मन में कामनाएं होती है वो भिखारी होता है बेटा। बोले जिस दिन तेरी कामनाएं पूरी हो जाएंगी ना उस दिन तू सम्राट हो जाएगा। बोले अभी जा। बोले जिस दिन तेरे मन की कामनाएं शांत हो जाएं उस दिन लौट करके आ जाना, उस दिन ये समझ लेना कि अब तू असली स्थिति में सम्राट बन गया है। दोस्तों जब मन में असंतोष होता है, हम कल्पना करके देखें कि जिसके मन में असंतोष है ऐसे परिवारों के अंदर सुख नहीं है, चैन नहीं है, शांति नहीं है, स्नेह नहीं है, विश्वास नहीं है। हर व्यक्ति को अपनी अपनी पड़ी रहती है। रहने को तो भेड़ भी और भैंस भी एक बाड़े में रह लेते हैं, पर सींग मारते रहते हैं। वैसे ही जहाँ पर असंतोष है वहाँ पर व्यक्ति कभी शांति और चैन से रह नहीं पाता। एक दूसरे को भी अशांति देता रहता है, एक दूसरे को भी वो अतृप्ति और एक दूसरे को भी अभाव ही देता रहता है। और जब इस तरह के व्यक्तित्व समाज के अंदर जाते हैं तो वहाँ पहुँचने पर वो वैसी ही परिस्थितियाँ पैदा करते हैं। हर व्यक्ति दूसरे को ठगने की, हर व्यक्ति दूसरे को लूटने की, हर व्यक्ति दूसरे को गिराने का प्रयत्न करता है। पता हर एक को होता है कि बुराइयां हैं, छोड़ना कोई चाहता नहीं। अब कल्पना यदि हम करके देखें कि यदि इस तरह की परिस्थितियां हों कि जब हर जगह लोग अच्छाई पर से भरोसा उठा करके बैठे हों, संकीर्णता का बोलबाला हो, सोच दोगली हो जाए और चाल दुरंगी हो जाए, तो ऐसे में महासमर की परिस्थितियां बन जाती हैं। ऐसे में हर कोई पिसता है, बचता कोई नहीं। भगवान को भी बाण खाना पड़ता है और भगवान हनुमान को भी गदा अपने ऊपर झेलनी पड़ती है, बचता कोई नहीं। और ऐसी स्थिति में दोस्तों जो समझदार होते हैं, अभी हम लोग सुन रहे थे कि बात उनसे कही जा रही है जो परिवर्तन कर सकें, और इसलिए बात उनसे कही जाती है जो लोग इस परिवर्तन को कर पाने की ताकत, सामर्थ्य और भावना रखते हैं। हर व्यक्ति से भावना नहीं कही जाती, हर व्यक्ति से चिंतन नहीं कहा जाता। न दिखने को तो शुतुरमुर्ग को भी अपनी मौत नहीं दिखाई पड़ती, पर जो लोग समझदार हैं उनको तो ये बात समझ में आती है कि जो वर्तमान परिस्थितियां हैं वो मानवीय अस्तित्व के ऊपर संकट का प्रश्न चिन्ह लगा करके आई, और इन परिस्थितियों का परिवर्तन आज की तारीख में ज़रूरी हो जाता है। जो बात महत्वपूर्ण है दोस्तों, वो इस दृष्टि से महत्वपूर्ण है कि जो परिस्थितियां हैं वो पहली बार मानवता के इतिहास में आई हों ऐसा नहीं। ये परिस्थितियां बार बार आती हैं, साल के मौसम बदल जाते हैं। अभी वसंत चल रहा है, थोड़ा गर्मी बढ़ेगी तो भगवान बारिश करा देंगे, थोड़ा बारिश होगी तो भगवान जो है ठंड ले आएंगे, फिर पत्ते झड़ जाएंगे, फिर वसंत आ जाएगा। वैसे ही जब दुष्प्रवृत्तियाँ ज़्यादा बढ़ जाती हैं तो भगवान प्रकाश की व्यवस्था बना देते हैं। जब अनाचार ज़्यादा बढ़ जाता है तो भगवान सदाचार की व्यवस्था बना देते हैं। जब व्यक्ति अपना विवेक खो बैठता है तो भगवान महापुरुषों को ले आते हैं। और जो वर्तमान परिस्थितियां हैं दोस्तों, वैसी ही परिवर्तन की परिस्थितियां हैं जिनके लिए भगवान कृष्ण ने कभी गीता के अंदर अपना संकल्प लिया था, अपना प्रण किया था कि यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानमधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहं परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। जब जब धर्म की हानि होती है, जब जब अधर्म मनुष्य के ऊपर हावी होता है, जब जब साधु कष्ट पाते हैं, तब तब वो इस व्यवस्था को परिवर्तित करने के लिए धरती पर आते हैं। और ये समय वैसा ही है दोस्तों जिसको कि हम अवतरण का समय कह सकते हैं। आप यदि ध्यान से देखें तो दुर्गाशप्तशती के अंदर भी आलंकारिक रूप से जिन बातों को कहा गया है वो यही कहा गया है। आलंकारिक रूप से जो बातें हैं वो यही है कि जब जब माँ गायत्री आती हैं, माँ भगवती आदिशक्ति जगत जननी आती हैं, उन उन समयों में परिस्थितियाँ ऐसी ही होती हैं। पहले चरित्र में जब दुर्गा माता आई हैं तो मधु और कैटभ को मारने के लिए आई हैं। मधु का मतलब मीठा, कैटभ का मतलब कड़वा, एक का मतलब राग, एक का मतलब द्वेष। जब राग और द्वेष बढ़ जाते हैं तो आसक्तियाँ बढ़ जाती हैं, अहंकार बढ़ जाते हैं। ऐसे समय में भगवान का आना जरूरी हो जाता है। दूसरे चरित्र में आई हैं जब महिषासुर को मारने आई हैं, और महिष का मतलब होता है अहंकार, अहंकार बढ़ गया है। और महिषासुर अकेला नहीं आता, पहले अपने चेले चपाटों को भेजता है। तो उसके जो चेले चपाटे आते हैं उसमें कौन आता है? चिक्षुर। चिक्षुर का मतलब छोटा सोचने वाला। चामर, चामर का मतलब जो चमड़ी के अलावा कुछ और नहीं सोचता, उसको चमड़ी का सौंदर्य दिख गया, बस इतना पर्याप्त है।
उदग्र, जो अपना पेट भरने के अलावा और किसी की नहीं सोचता। महाहनु, गंदा संदा खा लेने वाला। बाष्कल, दूसरों को पीड़ा देने वाला। असिलोमा, जिसके लोम लोम के अंदर हिंसा भरी हुई हो। विडालाक्ष, जिसकी आंखें बिल्ली जैसी हों। बिल्ली की कैसी आंखें होती हैं? आपने दो मिनट को नज़र उधर किया और दूध पी करके भाग जाएगी। बस ऐसे ही हैं। आप कल्पना करके देखिए, सिर्फ नाम ही तो बदलें। आज लोगों के संस्कृत में नाम नहीं रखे जा रहे, पर प्रवृत्तियां तो वही की वही हैं। वही चिक्षुर घूम रहे हैं, वही चामर घूम रहे हैं, वही विडालाक्ष घूम रहे हैं, वही बाष्कल, वही असिलोमा घूम रहे हैं। आदमी के लोम लोम के अंदर हिंसा आ गई, आदमी के चिंतन के अंदर वही संकीर्णता, वही दुष्प्रवृत्तियां, वही दुर्विचार आ गए। और ऐसे समय में ही भगवान अवतरण का काम करते हैं। और दोस्तों, इस बार का जो अवतरण है, जो परम पूज्य गुरुदेव के माध्यम से है, वो अवतरण निष्कलंक अवतरण है, सद्बुद्धि का अवतरण। जब आदमी के चिंतन के अंदर दुर्बुद्धि आ जाए, मैंने पहले ही बोला कि इस बार का युद्ध बाहर नहीं बल्कि मनुष्य की बुद्धि के भीतर लड़ा जा रहा है। और चूंकि लड़ाई अंदर की है इसलिए अवतरण भी अंदर का है। इस बार चूंकि समस्याएं दुर्बुद्धि के कारण है इसलिए उसका समाधान सद्बुद्धि से ही संभव है। और सद्बुद्धि की जो देवी है, ज्ञान की, मेधा की, प्रज्ञा की, ऋतंभरा की, माँ गायत्री, ये समय उनके अवतरण का है, प्रज्ञा के अवतरण का है। और प्रज्ञा का अवतरण जब होता है दोस्तों, जब अवतार आते हैं तो प्रवाह की तरह से आते हैं। बाढ़ आती है तो बंधे उखड़ जाते हैं, आंधियाँ चलती हैं तो जो पेड़ पत्ते हैं सब उखड़ जाते हैं, शहर के शहर बिखर जाते हैं। पर उन आंधियों के साथ दोस्तों जो तिनके पत्ते होते हैं हमारी तरह के, वो आसमान चूम आते हैं। वैसे ही अवतारों के साथ जो जुड़ जाते हैं दोस्तों, वो कभी शीर्ष पर जाकर के बैठ जाते हैं, जहाँ पर पहुँचने की व्यक्ति की न योग्यता होती है और न कीमत होती है। ये जो अवतरण का समय है दोस्तों, उस समय में आवाज़ उनको लगाई जा रही है जिनके हृदय में सच्ची भावनाएं हों। जब भगवान सूर्य का प्रकाश गिरता है तो सबसे पहले चोटियों पर गिरता है, घाटियों में बाद में आता है। वैसे ही भगवान जब आवाज़ लगाते हैं तो सुनाई उनको पड़ती है जिनके हृदय में भावना अच्छी होती है। बाकियों के कान से टकरा करके अब आवाज़ चली जाती है, पता भी नहीं चल पाता। हमारे घर में शादी होती है तो हम निमंत्रण किसको देते हैं? सड़क पर चलते व्यक्ति को थोड़ा ही देते हैं, अपनों को भेजते हैं। वैसे ही जब भगवान इनविटेशन भेजते हैं तो उनको भेजते हैं जिनके हृदय में आवाज़ होती है। सुन ले तो जीवन परिवर्तन हो जाता है, न सुन पाए तो आवाज़ कान से टकरा करके यूं ही चली जाती है। ऐसे समय में दोस्तों दो ही तीन दायित्व हो जाते हैं जो व्यक्ति को साथ लेकर के जाने की आवश्यकता है। पहला मैं शुरू में ही बोला, और इस बात की गंभीरता को हम लोग आज से 40 या 50 वर्ष बाद महसूस कर सकेंगे, जब इस पूरी योजना का इतिहास लिखा जा रहा होगा। ये समय वस्तुस्थिति में सिर्फ प्रतीक्षा करने का है। आदमी शांत होकर गुरुदेव के विचारों को अपने जीवन में आत्मसात करने की कोशिश करे, क्योंकि वो देखेंगे कि आने वाले समय में जितने परिवर्तन घट रहे हैं वो उसी क्रम में, उसी तरीके से, उसी स्थिति में अक्षरशः वैसे ही घट रहे हैं जैसा गुरुदेव लिख करके गए। पर वो होने के लिए दोस्तों हम लोगों की प्रतीक्षा जरूरी हो जाती है। हम लोगों को इस समय में सिर्फ निमित्त बनने की जिम्मेवारी पूरी करनी है। निमित्त मात्रम भव सव्यसाचिन। और निमित्त जो बनते हैं उनके अंदर कुछ गुण होते हैं। पहला दोस्तों जो हमें क्षेत्र तक अपने सभी कार्यकर्ताओं तक पहुंचाने की आवश्यकता है वो ये कि इस समय में गुरुदेव के चिंतन के ऊपर अटूट भरोसा रखने की आवश्यकता है। आदमी की श्रद्धा की परीक्षा ही कठिन परिस्थितियों में होती है। स्वामी रामकृष्ण परमहंस कहा करते थे कि तोते को आप राम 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 सिखा दो तो राम राम करता है, पर जैसे ही बिल्ली आकर के गला पकड़ लेती है तो मुंह से टेंटे टेंटे निकलता है। वैसे ही जब जिंदगी की कठिन परिस्थितियां होती हैं तभी पता चलता है कि हमारा राम राम सत्ता था कि नहीं। आदमी के ज़िंदगी में कठिनाई आई तभी पता चल पाता है कि हमारी श्रद्धा सही है कि नहीं। सैनिक की परीक्षा तो छावनी में थोड़ी होती है, युद्ध में होती है। डॉक्टर की जो परीक्षा है वो पेशेंट के सामने होती है, मेडिकल कॉलेज में थोड़ी होती है, वहाँ तो व्यक्ति मेडिकल स्टूडेंट है। वैसे ही सृजन सैनियों की जो परीक्षा है उनकी श्रद्धा की परीक्षा जीवन की कठिनाइयों में होती है। और ऐसे समय में कई कई बार व्यक्ति को लगता है कि हमारी योजना ज़्यादा सही है, योजना उन्हीं की सही है जिनने योजना बनाई। हो सकता है कि हमारी बुद्धि में, अल्प बुद्धि में हमें लगता हो कि ये चीज़ सही हो सकती है, वो सही हो सकती है, पर वो सारी चीज़ें जो हमें सही लगती हैं गुरुदेव पे छोड़ करके निश्चिंत हो जाने की आवश्यकता है, क्योंकि जिनने इस योजना को लिखा है और जिनने इसी योजना को नहीं आने वाले एक हज़ार वर्ष का पूरी मानवता का इतिहास और भविष्य लिखा है, उनको अच्छे से पता है कि घट क्या रहा है, उनको अच्छे से पता है कि उसको बदलने के लिए क्या करने की आवश्यकता है। उनको जब आवश्यकता लगेगी तो परिस्थितियों को अपने अनुरूप और अपने हिसाब से बदल देंगे, उसके लिए हमें सोचने की आवश्यकता नहीं। कई के बार हम अपनी जब इच्छाएं और अपनी ओर से अपना आग्रह लेकर के जुट जाते हैं तो हम उनकी व्यवस्था में परिवर्तन करके भारी भूल चूक कर देते हैं, हमें पता भी नहीं होता। एक सज्जन से मैं मिला, बहुत अमीर आदमी, उनका चौदह मंजिल का मकान और नब्बे के करीब कमरे हैं। सन इकहत्तर में गुरुदेव से मिलने के लिए आए थे और आज की जो परिस्थितियां हैं वो बड़ी भीषण है। अमीर सबसे हैं, अरबपति खरबपति आप कह लीजिए, पर परिवार में बात करने को कोई नहीं है। एक बच्चा है जिसको कि वो हर हफ्ते में एक करोड़ के करीब रुपया भेजते होंगे, तब भी बात नहीं करता। एक लड़की है जो उसी घर में रहती है, पर तीन साल से बातचीत नहीं हुई। मन में बिल्कुल सुख शांति नहीं। एक दूसरे को देखते हैं और भूत की तरह से घबराते हैं, घूम रहे हैं इधर से उधर, परेशान हो रहे हैं और चाह रहे हैं कि कोई कुछ कर दे।
और वो जो सत्तर में आए, पहली बार जब गुरुदेव से मिलने के लिए आए, उस समय की घटना मैं आपको बताता हूँ कि जब गुरुदेव से मिलने के लिए आए वो, तो गुरुदेव के पैर छुए। गुरुदेव ने कहा उनसे, जब पैर छुए, बोले मैं गुरुदेव बिजनेस के लिए जा रहा हूँ अफ्रीका। गुरुदेव बोले बेटा मैं तुझको सुख और शांति दूंगा। बोले नहीं गुरुदेव पैसा दीजिए। बोले गुरुदेव बोले बेटा मैं तुझको सुख और शांति दूंगा। बोले नहीं गुरुदेव पैसा दीजिए। गुरुदेव ने कहा बेटा मैं तुझको सुख और शांति दूंगा। बोले नहीं गुरुदेव पैसा दीजिए। गुरुदेव बोले ले जा, पैसा मिल गया पर सुख और शांति आज तक नहीं मिल पाई। हमारी जो इच्छाएं होती हैं कभी-कभी भगवान की योजनाओं में बाधा बन जाती हैं। हमें उन्हीं के ऊपर छोड़ करके निश्चिंत हो जाने की आवश्यकता है, क्योंकि जिनने इस युग निर्माण की योजना को लिखा है उन्हें अच्छे से पता है कि इस रथ को कहाँ किस मोड़ से लेकर के जाने की आवश्यकता है। कभी-कभी रास्ता कंटकों से भरा हुआ दिखने के बावजूद वही रास्ता सही होता है, क्योंकि जो दूसरा रास्ता अच्छा लग रहा है उस रास्ते पे कठिनाइयाँ ज़्यादा होती हैं। और उनको अच्छे से पता है दोस्तों, जो पूरे विश्व का निर्माण करने में संलग्न है उनको अपनी छोटी सी संस्था के विषय में नहीं पता होगा कि उसको किस मार्ग से कहाँ से लेकर के जाने की आवश्यकता है, पता है। जिनने एक हज़ार वर्ष का भविष्य लिखा उनको क्या यह नहीं पता होगा कि तीस साल बाद मेरी संस्था के अंदर क्या होने वाला है, उनको भी पता है। हमें उन्हीं के ऊपर छोड़ करके निश्चिंत हो जाने की आवश्यकता है, क्योंकि वो गए कहीं नहीं हैं, यहीं पर हैं। और ये समय प्रतीक्षा का है। आदमी को स्थिर होकर, धैर्य होकर, उनके ऊपर सब कुछ छोड़कर निश्चिंत होकर इस नाव को आगे बढ़ने का कार्य करना चाहिए। दूसरा, ऐसे समय में दोस्तों उनको उनका काम करने के लिए छोड़ना चाहिए और हमें हमारा पुरुषार्थ करना चाहिए। जब अर्जुन की कहानी आती है, सबको पता है कि वो मछली घुमा दी और मछली को घुमाने के बाद जो है उसमें आंख में तीर चलाने को बोला, पर बहुत कम को पता होगा कि ये प्रतियोगिता दोबारा करी गई। ये प्रतियोगिता दोबारा करी गई जब खांडवप्रस्थ का महल बना और सब लोगों ने कहा कि उस बार तो तुमने चला दिया था, अब दोबारा चला करके दिखाओ। और इस बार उन लोगों ने प्रतियोगिता में एक ट्विस्ट डाल दिया, उनने जो पानी था उसको जोर जोर से हिला दिया। वही पेड़ लगाया गया, उसके ऊपर फिर से चक्र लगाया गया, चक्र में मछली बांधी गई और मछली को बांधने के बाद चक्र को घुमा दिया और अर्जुन को कहा आप नीचे देख करके तीर चलाओ। अर्जुन ने भगवान से प्रार्थना करी तो भगवान बोले चिंता की बात नहीं है अर्जुन, एकाग्र हो, धनुष को ढंग से जो है संभाल करके पकड़ो, तीर को निशाने पे लगाओ और पूरी एकाग्रता के साथ आप बाण चलाओ। तो अर्जुन बोले तो मैं वैसे ही कर रहा था भगवान, यदि मैं ये करूंगा तो आप क्या करेंगे? तो अर्जुन बोले जब ये कि यदि मैं ये सब करूंगा तो आप क्या करेंगे, तीर तो मैं ऐसे ही चला रहा हूं। भगवान बोले अर्जुन मैं पानी शांत करूंगा। वैसे ही दोस्तों हम अपना काम करेंगे, बाकी की चीज़ें वो करेंगे। काम तो हमें करना है, पर काम करने के लिए जो परिस्थितियां हैं, जो बाकी की चीज़ें हैं, आप में से हर व्यक्ति इस बात को जानता होगा। और यदि हर व्यक्ति के आप संस्मरण लें तो हर व्यक्ति आपको एक नहीं पचास संस्मरण सुना देगा कि जब वो यज्ञ की तैयारी के लिए गए और यज्ञ की तैयारी के लिए व्यक्ति जी जान से जुटा और अंतिम समय तक नहीं पता था कि होने वाला है कि नहीं होने वाला है, उधर बादल घिरे हुए थे, बारिश होने वाली थी, समस्याएं आ रही थी, यज्ञ हो गया और उससे अच्छा हुआ जैसा हम सोच करके गए थे। हमारा काम यज्ञ करना है दोस्तों, उनका काम घटाओं को छांटना है, उनका काम घटाओं को छांटना है। दूसरी जो चीज़ है वो ये है कि अपने कार्य को हम लोग मनोयोग के साथ करें। तीसरी जो चीज़ है दोस्तों वो ये है कि गायत्री परिवार के कार्यकर्ताओं को एक विशेष धर्म के साथ गुरुदेव लाए। हर व्यक्ति के अंदर एक ऊर्जा है जिसको देख करके गुरुदेव लाए, और यदि व्यक्ति अपने धर्म के अनुरूप कार्य नहीं करता, वो करने की कोशिश करता है जो करने के लिए नहीं लाया गया है, तो वो अपने लिए भी विडंबना का कारण बनता है और दूसरों के लिए भी बनता है। हर व्यक्ति का धर्म है, तो हमें हमारे धर्म के अनुरूप कार्य करने की आवश्यकता है। जो गुरुदेव ने जो भूमिका दे दी है, आदमी अप्रासंगिक नहीं होता, उसकी भूमिकाएं बदल जाती हैं। तो आदमी को अपनी भूमिका के अनुसार कार्य करने की आवश्यकता है कि गुरुदेव हमारे माध्यम से कराना क्या चाहते हैं। जो कराना चाहते हैं यदि वो करने के लिए मैं अपनी ऊर्जा को लगाऊंगा तो बहुत तेज़ी से मैं लक्ष्य की ओर बढ़ता हुआ नजर आऊँगा। पर यदि मैं उसके विपरीत अपनी इच्छाओं के अनुरूप, अपनी चिंतन के अनुरूप कुछ और करने की कोशिश करूँगा तो नहीं पहुँच पाता। एक बड़ी प्यारी सी कथा आती है, वो सुना करके बात को समाप्त करूँगा। वो कथा जो है वो एक राजा की है। गाधिक राजा थे, ऋचीक ऋषि थे, और गाधिक राजा की जो पुत्री थी सत्यवती, उसका विवाह ऋचीक के साथ हुआ। संयोग ऐसा हुआ कि पुत्री और पत्नी, राजा की जो पत्नी और उनकी पुत्री दोनों एक साथ गर्भवती हुए। तो राजा ने अपनी पुत्री से कहा कि देखो तुम्हारे पति तो ऋषि हैं, तुम जरा उनसे कहो वो जो चरु होता है पुंसवन संस्कार का, बोले उसमें मंत्र डालेंगे तो हमारे यहाँ अच्छी आत्मा आएगी। ठीक है, ऋषि ने जो है दो चरु बनाए और दोनों के अंदर मंत्र फूंक करके एक जो है अपनी पत्नी को दिया और एक अपनी सास को दिया। दोनों को ये लगा कि दूसरे वाले का अच्छा है, दोनों ने आपस में अदला बदली कर ली, उनने उनको दे दिया, उनने उनको दे दिया। अब जब ऋषि को पता चला तो ऋषि हंसे <clears throat> ऋषि हंसे, ऋषि बोले ऐसा है कि जो पुत्र मेरे यहाँ आने वाला था उसके अंदर तो मैंने वैराग्य का धर्म डाला था, ऋषि के यहाँ आने वाला था। और बोले जो राजा के यहाँ जाने वाला था उसके अंदर राजधर्म डाला था, क्षात्र धर्म डाला था। बोले अब आपने बदल दिया है तो परिणाम तो वही होगा जो धर्म उसके अंदर डाला गया है। तो जो पुत्र ऋषि के यहाँ जन्मा वो तो परशुराम बन गया, बने ऋषि पर परशु उठा के चल दिए।
और जो राजा के यहाँ जन्मे वो विश्वामित्र बने, बने राजा पर ऋषि बनने के लिए चल दिए। हर व्यक्ति का धर्म है दोस्तों, हर व्यक्ति के अंदर गुरुदेव ने धर्म डाला हुआ है। पर यदि हम धर्म के विपरीत आचरण करते हैं तब भी परिस्थितियां खींच के तो वहीं ले जाती हैं, कराती वहीं। अच्छा ये है कि व्यक्ति अपने धर्म के अनुरूप आचरण करे। परिस्थितियां महासमर की हैं, युग समर की है, विभीषिका की हैं। ऐसे में बातें उनसे ही कही जाती हैं जो परिवर्तन कर पाने की स्थिति में होते हैं। जिस पहले सूत्र को धारण करने की आवश्यकता है वो ये कि सारी परिस्थितियों से गुरुदेव भिज्ञ हैं, पता है उन्हें कि जाना कहाँ है और कैसे जाना है। गाड़ी के ड्राइवर तो वही है, हम लोग तो पैसेंजर हैं, फिर हमें चिंता करने की क्या आवश्यकता है। जो चला रहा है उसको पता है कि गाड़ी को कहाँ ले जाना है। यदि पैसेंजर परेशान होने लग जाए कि साहब ऐसे लेना था, पहला गियर डालना था, टॉप में डालना था, ब्रेक लगाना था, अरे भैया जो चला रहे हैं उनको पता है, जो चला रहे हैं उनके ऊपर छोड़ देना चाहिए कि गाड़ी को ले जाना कहाँ है। और इस समय में उनके ऊपर छोड़ करके निवृत्त और निश्चिंत हो जाना चाहिए, क्योंकि उनको पता है कि मार्ग कहाँ है, उनको पता है कि ले जाना किधर है, उनको पता है कि पहुँचाना कहाँ है। दूसरा, अपने कार्य को व्यक्ति मनोयोग के साथ करे, इसके लिए उसे प्रवृत्त करना चाहिए। तीसरा, हर व्यक्ति को उसका धर्म याद दिलाना चाहिए। हर व्यक्ति जो गायत्री परिवार के अंदर आया, एक धर्म को धारण करके आया, वो धर्म याद रहे तो न मन में शंकाएं जन्म लेती हैं, न श्रद्धा कांपती है, और न आदमी के विश्वास के अंदर तकलीफ़ें आती हैं, बल्कि जो व्यक्ति करता है वो श्रेष्ठतम तरीके से करता है। ये सारी प्रेरणाएं हम क्षेत्र तक, लोगों तक पहुंचाने का माध्यम बन सकें, ऐसी शुभकामनाएं, ऐसी मंगल कामनाएं।
हमारे YouTube channel Shantikunj video Gayatri Pariwar को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि गायत्री परिवार की विभिन्न गतिविधियों की जानकारी आपको मिलती रहे।